आज का दिन गुलबरगे के शेयर के लिए एक हिस्टोरिकल दिन था हम इचले 20 साल से ऐसी कभी कोई रैली नहीं देखे ऐसा कहीं जमावड़ा नहीं देखे आज ये सरों का समंदर यहां गुलबरगां में कहां भी देखो सरी सर नजर आ रहे थे कुछ दूसरा नहीं नजर आ आज मलीक अरजुन खरगे सहाब का नौमेनेशन की रैली थी आज सिर्फ ये रैली से आप पता कर सकते हैं मलीक अरजुन खरगे सहाब कम से कम मैं समझता हूं 2-3 लाग के लीड से यहां पर जीतेंगे क्योंकि लोग गंच से जैसे निकले थे अभी तक वही जोश में यहां पर है आप यहां और मैं और एक बात यह कहना चाहता हूं यहां पर लड़ाई कोई हमारे हमारे से जो चीन लिया गया का एंडियाट उससे साथ नहीं है हमारी यहां पर लड़ाई नरेंडर मोधी के साथ डारेक्ट है यह मैं इसलिए बोल रहा हूं नरेंडर मोधी पार्लि में आखरी बार होगा में आप यह लिए आज मैं इसलिए भी मैं यह बात कह रहा हूं कियोंकि आप मेरे बाजु देख सकते हैं मेरे दोस्त नूर अम्मत साब जो के बिचड़ गए थे पांच साल से वो जेडियेस में गए थे आज हम लोग सम्मिर्शर सरकार होने की वज़े से हम दो दोस्त वापिस मिल गए हैं इसलिए कांग्रेस और जेडियेस के लोग मिलकर मलीकारजुन खर्गेस साब को कम से कम तीन लाग ओड़ से जिताएंगा इसे मुझे उम्मेद है और मैं तमाम जम्ता की तमाम गुलबर्गे की जम्ता का मैं शुक्रियादा करता हूं इतने लाग देला की के गसीर तैड़ात में आकर मलीकारजुन खर्गेस साब का हाथ मजबूत करें इसक